आज हम बात करते हैं greed यानी लालच की। हमारे समाज में, सोसाइटी में लालची या greedy वर्ड सिर्फ पैसे से जोड़ दिया गया है, पर greedy या लालची किसी भी चीज के लिए हो सकता है ये इंसान। तो चलिए जानते हैं कि greedy यानी लालची होना किस चीज को बोलते हैं। greed या लालची एक एफर्ट है, एक कोशिश है अपने आप को किसी चीज से जबरदस्ती भरने के लिए, और वो चीज कुछ भी हो सकती है। खाना हो सकता है, पावर हो सकती है, पैसा हो सकता है, सेक्स हो सकता है। आप greedy किसी भी चीज के लिए हो सकते हैं। लालच एक डर है आपके अंदरूनी खालीपन का। It is a fear of inner emptiness. एक इंसान जो खाली होने से, एम्प्टी होने से डरता है, या एक इंसान जो अपने पास अधिक से अधिक चीजें रखना चाहता है। Someone possesses more and more things. आपके पास शायद कई लाख रुपए होंगे, आपके पास पहले से ही उससे ज्यादा है आप जितना यूज कर सकते हो, पर आप फिर भी और मांगते रहते हो और ये कभी खत्म नहीं होगा। जरूरतें या नीड्स बहुत छोटी होती हैं। जी हाँ, सही सुना आपने, आपकी जरूरतें कम हैं। आपको हवा चाहिए, खाना, पानी और एक छत। आपको कम चीजों की जरूरत होती है। इस दुनिया में हर किसी की जरूरतों को पूरा करने के लिए काफी है, पर डिजायर्स, इच्छाएं, आकांक्षाएं वो इम्पॉसिबल है, वो पूरी करना बहुत मुश्किल है। डिजायर्स, इच्छाएं कैन not be fulfilled. और क्योंकि इंसान अपनी डिजायर्स, अपनी इच्छाओं को पूरा करने में लगा हुआ है, इसलिए करोड़ों लोग अपनी जरूरतों को पूरा नहीं कर पाते। आपको greed छोटी-छोटी चीजों में दिख जाएगी। आप खाना खाते हो, आपको पता है आप कितना खाना खा सकते हो, पर आप फिर भी खाते रहते हो। देखो, ये लालच है। अब तुम भूख से नहीं खा रहे हो, तुम भूख से ज्यादा खा रहे हो। आप लालच में खा रहे हो। जब सुबह आप उठते हो, आप जानते हो आपकी नींद पूरी हो चुकी है, पर आप लेट जाते हो थोड़ी देर के लिए और अलार्म में पांच मिनट या दस मिनट लगाकर। देखो, अब ये greed है, अब आप लालच में सो रहे हो। अगर आपका शरीर फ्रेश है, आपकी थकावट उतर गई है, तो फिर आप क्यों, वाई? यह हर जगह और हर चीज में है। खाने में, सोने में, मेडिटेशन में, हर जगह लालच है। पर इतना लालच क्यों है इंसान को? उसकी इच्छाएं क्यों उसकी जरूरतों से ज्यादा हैं? क्या कभी सोचा है हमने? चलो कोशिश करते हैं जानने की। पहले जानते हैं कि डिजायर्स या इच्छाएं क्यों और कैसे बनती हैं। प्रत्येक इच्छा का, हर इच्छा का जन्म अतीत से होता है और हर इच्छा भविष्य में अनुमानित होती है। Each desire is born out of the past and each desire is projected in the future. आपका दिमाग आपके पास्ट और आपके फ्यूचर से ही भरा होता है। अपने दिमाग और मन में झांको, दोनों में अलग-अलग जाकर देखो, सिर्फ दो ही चीज मिलेंगी और वो है पास्ट और फ्यूचर। आपका अतीत और आप अपने भविष्य को कैसा बनाना चाहते हो। आपको प्रेजेंट यानी वर्तमान का एक अंश या एक एटम तक नहीं मिलेगा, और वर्तमान प्रेजेंट ही असली सच्चाई है। इस दुनिया में, इस कायनात में रियल डांस, रियल ड्रामा वर्तमान में है। जीवन यहाँ है, जीवन अब में है। Life is here, life is now.
स्वर्ग यही है, अभी है, भगवान अब है, paradise is here and God is now. यदि आप कुछ खोज रहे हो तो यह आपके दिन के सपने हैं, आपकी खोज व्यर्थ है, क्योंकि स्वर्ग कुछ और नहीं बल्कि गहरी संतुष्टि है। हम वर्तमान में नहीं रहते, इसलिए हम इच्छाएं करते हैं, क्योंकि वर्तमान को, प्रेजेंट को आप बदल नहीं सकते, उस पर आपका जोर नहीं चलता। अगर आप कहीं गलत जगह आ गए हो तो आप बोलते हो कि आगे से मैं यहाँ नहीं आऊंगा, क्योंकि अब तो आप आ गए हो, पहुंच गए हो, उसको आप बदल नहीं सकते। तो हम अभी का ना सोचकर आगे की सोचने लगते हैं, अपने दिमाग को चलाने लगते हैं और आपका दिमाग बोलता है ये करो वो करो, इसके पास उसके पास। दिमाग आपको कहता है कि ऐसा करो तो तुम खुश हो जाओगे, ऐसा नहीं करोगे तो तुम खुश नहीं होगे। आपके पास एक बंगला होगा या एक गाड़ी होगी तो ही आप खुश रह सकते हो, लेकिन अगर आपकी खुशी के लिए कोई शर्त है या कोई कंडीशन है तो आप कभी खुश नहीं रह सकते। अगर अभी आप जैसे हो वैसे खुश नहीं हो तो आप कभी खुश नहीं रह सकते। लेकिन अगर आप बुद्धिमान हो तो आपको लालच एक बेकार की चीज दिखाई देने लगेगी, एक वेस्टेज दिखाई देने लगेगी। अगर आप इंटेलिजेंट हैं तो आप जीना शुरू कर दोगे, ना कि जीने के लिए तैयारी करोगे। लालच जीने की तैयारी है। Greed is preparing to live, और आप बस जीने की तैयारी ही करते चले जाओगे, जियोगे कभी नहीं। अगर आप बुद्धिमान हैं तो आप आज को मिस नहीं करेंगे कल के लिए। You will not miss today for tomorrow. You will not sacrifice this moment for another moment. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि हम लालची किस लिए बन जाते हैं। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब माइंड Act.